अब तक फर्जी एनकाउंटर और अभियुक्तों के घुटने पर सीधा गोली मारने के आपराधिक कृत्य करने में कुख्यात हो चुकी है उत्तर प्रदेश की पुलिस, लेकिन एक नए करतूत के तौर पर सामने आ गई है। केवल अब समाज के लिए नहीं बल्कि अपने विभाग के लिए एक कलंक की स्थिति बनती होती जा रही है। फायर विभाग के डीआईजी हैं जुगुल किशोर तिवारी को जिस तरीके से निलंबित कर दिया गया है, उसने क्षेत्र में क्षेत्रवादी और जातिवादी चेहरा पूरी तरह उधेड़ दिया है। जुगुल तिवारी पर आरोप है कि उन्होंने अपने अधीनस्थ एसपी कहने के बावजूद दमकल विभाग के सिपाही को दंडित नहीं किया, लेकिन फायर विभाग के अधिकारी बताते हैं कि बीमार सिपाही को गैर हाजिरी के मामले में एक साथ दो सजाएं नहीं दी जा सकती हैं और एक सजा उसे पहले ही मिल चुकी है। ऐसी स्थिति में दूसरी सजा होने का कोई औचित्य नहीं है, यानी जुगुल का फैसला बिल्कुल ठीक था। खबर है कि इस घटना ने डायरेक्ट आईपीएस और प्रमोटेड आईपीएस का झगड़ा भी पूरी तरह नंगा कर दिया है। वैसे भी इस डीआईजी को सस्पेंड करने के मामले में अब अपर महानिदेशक विजय कुमार सिंह को मिली प्राइज पोस्टिंग पर भी अब गंभीर सवाल उठने लगे हैं, जिसमें विजय सिंह ने गुवाहाटी एयरपोर्ट में एक महिला कर्मचारी को सरेआम उसके साथ लज्जा भंग कर दिया था। आपको बता दें कि 10 महीना पहले यूपी से सीआरपीएफ के एडीजी के तौर पर प्रतिनियुक्ति पर गए बीके सिंह को इसी अप्रैल को यूपी वापस धकेल दिया गया था। वजह यह कि गुवाहाटी हवाई अड्डा के लाउंज में बीके सिंह ने वहां तैनात एक महिला कर्मचारी के साथ अश्लील हरकतें की और उसे जबरदस्ती लिपट कर उसके, उसको चूमने की कोशिश की थी। विजय कुमार सिंह उन अफसरों में हैं जो तनिक भी संरक्षण मिलते ही सीआर से सीधे बब्बर शेर बन जाते हैं और उसी तरीके का व्यवहार करने लगते हैं। करीब 9 बरस पहले तब के गृह मंत्री Rajnath singh ने उन्हें अपना ओएसडी बना लिया था, दिल्ली बुला लिया था। जाहिर है कि पूर्वांचल में, अ, विनय विजय कुमार सिंह के खासे कनेक्शन है, बावजूद इसके कि वो बिहार के रहने, भोजपुर के रहने वाले हैं, लेकिन पूर्वांचल में उनके खासे कनेक्शन है, जिसका कनेक्शन बिहार के भोजपुर, पटना और आसपास के बड़े हैसियतदार गुटों में है। लेकिन सूत्र बताते हैं कि बीके सिंह को एसडी बनाने में सबसे बड़ी बात तो जातिवादी संरक्षण वाला कनेक्शन था। यह हैरत की बात है कि उस डेपुटेशन में बीके सिंह की बड़ी छीछालेदर हो गई, लेकिन पिछले बरस उन्हें फिर एक बार डेपुटेशन मिल गया और गुवाहाटी एयरपोर्ट के लाउंज में यह उन्होंने एक हरकत कर डाली। एक महिला वहां कर्मचारी थी, उसको, अ, जबरदस्ती लिपटाया, चूमा और उसकी बड़ी तारीफ करके बहुत कस के उसको लिपटा दिया। एयरपोर्ट अफसर हैं उत्पल बरुआ, बरुआ ने अपनी शिकायत में बताया कि 18 मार्च को वहां की एक महिला कर्मचारी के साथ उनके एक, उसने एक शिकायत की, लिखित शिकायत की और उसमें साफ साफ लिखा था कि विनोद कुमार सिंह इस वीआईपी रिसेप्शन डेस्क पर आए और बीके सिंह उस महिला की फैमिली के बारे में बातचीत करने लगे। वह लगातार उसको घूर रहे थे और वो बहुत परेशान हो रही थी। इसके बावजूद उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा कि तुम बहुत प्यारी हो, तुम्हारे दांत बहुत अच्छे हैं, तुम्हारे ओंठ और बहुत रसीले हैं। कहने की जरूरत नहीं कि बीके सिंह इतने उत्तेजित थे कि डेस्क एरिया में घुस गए और उन्होंने उस महिला कर्मचारी का हाथ पकड़ लिया और उसको अपने आप खींचने लगे। उसके बाद उसने कहा कि मैंने ऐसा कुछ करने से रोका था उनको। इस बीच प्रोटोकॉल स्टाफ लाउंज में आ गया और वो समझ गया कि कुछ मामला गड़बड़ होने वाला है, लेकिन इसके बावजूद कि कुछ और होता, विनय विजय कुमार सिंह ने उस महिला को छोड़ दिया और फोन पर बात करते हुए लाउंज से बाहर चले गए। यह हालत तब है जब बी विजय कुमार सिंह उत्कृष्ट सेवा और एनर्जी में विशेष सेवा पदक समेत कई सम्मान हासिल कर चुके हैं। इतना ही नहीं, बीके सिंह इतिहास में एमए, दर्शन शास्त्र में एमए और कानून की डिग्री भी उनको हासिल हो चुकी है, लेकिन गुवाहाटी हाईकोर्ट में न तो विजय कुमार सिंह इतिहास याद कर पाए, न कानून की जानकारी उनके दिमाग में आया और न ही दर्शन शास्त्र का कोई सहारा। एक न्याय बदतमीजी के तौर पर एक छिछोरे के तरीके से गुवाहाटी एयरपोर्ट में उन्होंने जो हरकत की उसने पूरा सहम नहीं बल्कि पूरा देश सहम गया। 18 मार्च को एयरपोर्ट अथॉरिटी की तरफ से जो जब शिकायत गुवाहाटी के डीसीपी वेस्ट को मिली तो उस डीसीपी ने उस मामले की जांच की प्राथमिक जानकारी की और उसकी जानकारी पुलिस कमिश्नर गुवाहाटी को भेज दी। मामला एयरपोर्ट पर महिला कर्मचारी के साथ छेड़खानी का था, लिहाजा इस मामले में गुवाहाटी पुलिस के प्राथमिक जांच के बाद आदेश दे दिए गए। डीसीपी मोइत्राई डेका ने इस पूरे मामले में 21 मार्च को अपनी जांच रिपोर्ट पुलिस कमिश्नर गुवाहाटी को भेज दी थी। जांच रिपोर्ट के बाद विजय कुमार सिंह ने एयरपोर्ट अथॉरिटी द्वारा मिली गई शिकायत के बाद 19 मार्च को एयरपोर्ट अफसर उत्पल बरुआ को व्हाट्सएप के कॉल पर माफी मांगी थी विजय कुमार सिंह ने और कहा था कि भविष्य में अब ऐसी गलती नहीं करेंगे, माफ कर दें। कभी 27 मार्च को जो adg हैं सीआरपीएफ के विनोद कुमार सिंह, उनके लगे जांच की रिपोर्ट assam के dgp gp singh को भेज दी थी। माना जा रहा है कि गुवाहाटी के इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर एक महिला कर्मचारी के साथ ips bk singh की गई इस हरकत की शिकायत भारत सरकार से भी की गई और उसके बाद बीके सिंह को वापस यूपी में धकेल दिया गया। यह एक पनिशमेंट था, लेकिन गुवाहाटी से लेकर लखनऊ और वाया दिल्ली तक भी बड़ा खेला हो गया। गुवाहाटी की घटना तो पूरे assam ही नहीं बल्कि पूरे देश में नाक कटवाने वाली थी। वह एक बेहद संगीन अपराध था बीके सिंह का। ऐसे मामलों में कम से कम सात साल की सजा का सीधा प्राविधान है जेल में।
इसके अलावा यह घटना देश की पुलिस में गंदी होती जा रही छवि का प्रमाण था। होना तो यह था कि तत्काल उन्हें हिरासत में लेकर मुकदमा दर्ज कर दिया जाता और सीधे जेल भेज देते, लेकिन वहां भाजपा के मुख्यमंत्री हेमंत शर्मा हैं, वहां के dgp हैं gp singh जो मूलतः अलीगढ़ के रहने वाले हैं, Rajnath singh रक्षा मंत्री हैं जो बीके सिंह के बहुत करीब हैं, और विजय कुमार सिंह जो बिहार के भोजपुर के रहने वाले हैं, उसी भोजपुर के रहने वाले हैं उत्तर प्रदेश के कानून व्यवस्था के adg amitabh yash. पुलिस महानिदेशक हैं Prashant kumar जो बिहार के सीवान के रहने वाले हैं। इतने बड़े बड़े ऊंचे संपर्कों के साथ करीब एक महीना तक वेटिंग रहने के बाद बीके सिंह को प्राइज पोस्टिंग मिल गई और उन्हें साइबर क्राइम का adg बना दिया गया। कमाल हो गया। कहने की जरूरत नहीं है कि डिप्टेशन खारिज करने के बाद यूपी में भेजे गए विजय कुमार सिंह को प्राइज पोस्टिंग दे दी गई, लेकिन एक सिपाही को न्याय देने के मामले में जुगल किशोर को सस्पेंड कर दिया गया है। इतना ही नहीं, उन्नाव में डिप्टी एसपी रहे कृपाशंकर कनौजिया को एक निजी पारिवारिक मामले में सीधे सिपाही के पद पर डिमोट कर दिया गया। हैरत की बात है कि वैभव कृष्ण के साथ भी ऐसा हुआ था जब वो एसएसपी थे नोएडा में, जिन्हें कई आईपीएस अफसरों की साजिश के, के चलते हनी ट्रैप में फंसाया गया था, लेकिन यह कोई अपराध नहीं होने के बावजूद उन्हें लंबे समय तक निलंबित कर दिया गया। यह अलग बात है कि अभी चंद दिन पहले वैभव कृष्ण को आजमगढ़ का डीआईजी बना दिया गया है, लेकिन समय तक उन्हें दंडित करने का कोई औचित्य नहीं कम समझा सरकार ने। और फिर विजय कुमार सिंह तो खासे अराजक हैं। Rajnath singh का ओएसडी होने के दौरान वे बिना इजाजत के ही विदेश सरकार विदेश यात्रा पर चले गए। नतीजा यह हुआ कि उन्हें शीर्ष अधिकारियों ने नतीजा यह हुआ कि शीर्ष अधिकारियों ने बीके सिंह पर खासी नाराजगी व्यक्त की, लेकिन बाद में एक वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी, असरदार आईपीएस अफसर के हस्तक्षेप के बाद बीके सिंह की खाल बच गई, मगर अगले चार बरस तक वे महत्वपूर्ण पोस्टिंग नहीं कर पाए। फिर जुगाड़ लगाया तो सीआरपी पहुंच गए और अब गुवाहाटी में एक महिला के साथ यह शर्मनाक हरकत कर दी जो इतिहास में कभी नहीं हुई, अभूतपूर्व है। अब जरा सुन लीजिए कि उन्नाव के डिप्टी एसपी कनौजिया वैभव कृष्ण और जुगुल किशोर तिवारी क्या हैं। पहले तो कनौजिया पर बातचीत कर ली जाए। एक सिपाही से डिप्टी सीओ तक का सफर करना एक बहुत बड़ी घटना होती है पुलिस में, क्योंकि उसमें अप्रतिम साहस और बहादुरी का प्रदर्शन किया होगा। वैभव कृष्ण अपनी समझबूझ के लिए खासे मशहूर हैं, साथ ही आम आदमी के साथ उनका व्यवहार वहशी जानवर जैसा नहीं है, जैसे कि काउंटर स्पेशलिस्ट जैसे तथाकथित डींगे मारने वाले आईपीएस अफसर करते रहते हैं और अपने आप को एनकाउंटर स्पेशलिस्ट के तौर पर पोस्ट करते हैं। अरे कहने की जरूरत नहीं है कि पुलिस का काम पुलिसिंग करना होता है, न ही किसी पूरा सुपारी किलर की तरह एनकाउंटर स्पेशलिस्ट बन जाना। जाहिर सी बात, ये फर्जी होता है। पुलिसिंग का मतलब आम आदमी के साथ सरकार के प्रति विश्वास और आत्मीयता का माहौल, भाव, माहौल पैदा करना होता है और इस मामले में वैभव कृष्ण बिल्कुल बेमिसाल है। इटावा में एक नन्हे बच्चे के साथ वैभव कृष्ण ने जो व्यवहार किया वह स्वर्णाक्षरों में दर्ज है। रही बात जुगुल किशोर तिवारी की, बांदा में करीब पंद्रह साल पहले की बात है, जहां जुगुल किशोर तिवारी एडिशनल एसपी हुआ करते थे। 16 जून 2009 दिन 11 बजे बहुत चिलचिलाती गर्मी थी। जगह थी उत्तर प्रदेश में चित्रकूट के राजापुर का जमौली गांव। थाने के इंचार्ज थे डॉक्टर कर्ण कुमार मिश्र। मिश्र ने यहाँ एक गांव में कुख्यात और पचास हजार के इनामी डाकू घनश्याम केवट उर्फ नानू के होने की खबर मिली। मिश्रा ने फौरन गांव को घेर लिया और सहायता के लिए अपने अधिकारियों को खबर दे दी। मामला बहुत बड़ा था, इसलिए यूपी के ADG law and order Brajlal, Allahabad के आईजी सूर्य प्रकाश शुक्ला, एपीएससी के, के बी के गुप्ता समेत सैकड़ों पुलिस वाले मौके पर पहुंच गए। एनकाउंटर शुरू हो गया, जिसको असली कहा जाता है, जिसमें 400 से ज्यादा पुलिस वालों से घिरा हुआ था। एक मकान में छिपा था घनश्याम केवट उर्फ नानू। घनश्याम ने एक बंदूक के साथ सीधा मोर्चा ले रखा था पुलिस से। दरअसल ये एक असली एनकाउंटर था, वो एनकाउंटर नहीं था जिसमें निर्दोष अभियुक्तों के नागरिकों के घुटने पर बंदूक लगाकर गोली मारकर उसे हमेशा के लिए अपाहिज करने की साजिश की जाती है और अपने आप को गैलेंट्री अवार्ड लिया जाता है। बल्कि इस मुठभेड़ में पीएसी के जवान बेनी माधव सिंह, एसओजी के शमीम इकबाल, वीर सिंह और अन्य पुलिसकर्मी शहीद हो गए थे। पीएसी में तत्काल आईजी वीके सिंह, वीके गुप्ता और डीआईजी सुशील कुमार सिंह सहित नौ पुलिस वालों को गंभीर चोटें आई थी, गोली लगी थी। वीके सिंह और सुशील कुमार सिंह को सीधे पेट में गोली लगी थी और राज्य सरकार उन्हें हेलीकॉप्टर से लेकर मौके से निकालकर दिल्ली अस्पताल ले गई थी। लेकिन चौवन घंटों तक यह मुठभेड़ चली, जिसमें पुलिस से बचकर घनश्याम तीन मंजिले मकान से कूदकर बाहर निकला था। यह अलग बात है कि उसके करीब आधा किलोमीटर दूर पुलिस ने उसे निशाना लगाया और सैकड़ों गोली उसके शरीर पर छलनी कर दी। यह है पुलिस वालों की असली बहादुरी। लेकिन इस पूरी घटना में केवल तीन पुलिस वाले ही उस मकान की छत तक पहुंच सके थे, तब जिसमें वहां उस समय एडिशनल एसपी हुआ करता था जुगुल किशोर तिवारी, दूसरे थे थाना प्रभारी डॉक्टर कर्ण कुमार मिश्रा और जुगुल तिवारी के हमराही सिपाही वीर सिंह। लेकिन घनश्याम ने छत पर जाने से पहले ही सीढ़ी पर वीर सिंह को मार डाला था। उस घटना का दरअसल मैं चश्मदीद रिपोर्टर हूं। कहने की जरूरत नहीं है कि उन लोगों के अलावा बाकी सारे पुलिस वाले केवल मुठभेड़ का नाटक कर रहे थे, चाहे वो brajlal हो या फिर सूर्य कुमार शुक्ला, जो बाद में dgp और डीजी बनकर रिटायर हो गए। इस मुठभेड़ में पुलिस के खजाने से बावन लाख रुपयों का खर्चा आया था, लेकिन किस मद में और कैसे हुआ इसका खर्चा आज भी अबूझ है। तो ये है यूपी में मुठभेड़ के नाम पर चल रहे एनकाउंटर स्पेशलिस्ट पुलिस अफसरों की असली कहानी और उनकी छीछा लेदर का किस्सा और जुगल किशोर जैसे अफसरों का वास्तविक अदम्य साहस। यूपी में नाटक करने वाले, फर्जी वाहवाही करने वाले आईपीएस अफसरों की करतूत तो जग जाहिर अब होती जा रही है, लेकिन इससे यह भी खुलासा हो जाता है कि विजय कुमार सिंह जैसे लोगों का adg जैसे पदों पर केवल जोड़ तोड़ और क्षेत्रवादी, जातिवादी और राजनीतिक षड्यंत्र के तहत कैसे ये साजिशें सफल हो जाती हैं और कैसे राज्य सरकार ऐसे लोगों को प्रश्रय देकर नैतिकता और शुचिता का ढोंग करती है। ऐसी हालत में शिकार बन जाते हैं कनौजिया, वैभव कृष्ण, जुगल किशोर जैसे बेदाग अधिकारी। तो ये भंडाफोड़ है उत्तर प्रदेश की पुलिस की कार्यशैली का। अगली बार फिर किसी दूसरे मसले पर, किसी दूसरे स्थान पर, किसी दूसरे लोगों के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक dolatti के लिए कुमार सौवीर को इजाजत दीजिए। नमस्कार।